हेलो, नमस्कार and welcome to SAMTA education. SAMTA education के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं आपका REASONING एजुकेटर स्वागत करता हूं। और बच्चों, आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो है SYLLOGISM का पार्ट सेकंड। फर्स्ट पार्ट हमने कल डिस्कस किया था और फर्स्ट पार्ट में हमने पढ़ा था कि चार टाइप के जनरली जो स्टेटमेंट हैं वो हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं, all, no, some and some not. और इन चारों के ही डायग्राम बनाना हमने वहाँ पे सीखा था कि किस तरह से डायग्राम है इनका बनाया जाता है। तो बेसिक्स जो थे वो हमने कहीं ना कहीं कल क्लियर कर लिए हैं। आज थोड़ा हम बढ़ते हैं आगे। आज हम क्या पढ़ने वाले हैं सबसे पहले उस चीज़ पे डिस्कस कर लेते हैं। आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो है आइदर और। <clears throat> इधर और आज हम पढ़ने वाले हैं ऑप्शन। इस टॉपिक में कहीं ना कहीं दिक्कत होती है सभी स्टूडेंट्स को कि सर इधर और केस है वो हमसे नहीं बन पाता है, यानी बनता भी है तो गलत बन जाता है, ठीक है। तो इन सारी परेशानियों को आप बिल्कुल भूल जाइए क्योंकि हम बहुत ही बेहतरीन तरीके से और बहुत ही आसान तरीकों से हम ये डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। चलिए सो बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि क्या है इधर और केस। देखिए इधर और केस बच्चों कोई अलग से कोई केस नहीं है, सबसे पहले आप ये समझ लीजिए एक बार, ठीक है। देखिए यहाँ पर बेसिक जो हमने कल पढ़े थे उसके अकॉर्डिंग सबसे पहले आप डायग्राम पर आइए। डायग्राम क्या है, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है सम चेयर्स आर टेबल, ठीक है। यहाँ पे स्टेटमेंट है और कल हमने आपको ये बताया था कि डायग्राम जो बनाया जाता है वो किसका बनाया जाता है, हमेशा स्टेटमेंट का बनाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप डायग्राम बनाने जाओगे, सबसे पहले क्या है चेयर, तो आप यहाँ पे बनाओगे चेयर का सर्कल, देन क्या है टेबल, और टेबल कितनी है सम, तो यहाँ पर क्या आ गया some chair are table, clear है, ओके। देन क्या है some table are furniture, some table are furniture कैसे बनाओगे, ये टेबल का पार्ट है यहाँ पर, तो यहाँ पर आपका क्या बन जाएगा फर्नीचर का जो सर्कल है वो बन जाएगा। क्लियर है सभी को, यहाँ तो कोई डाउट किसी को नहीं है ना। चलिए सो बढ़ते हैं आगे। यहाँ पर अब कंक्लूजन पे हम आते हैं। कंक्लूजन क्या होता है स्टेटमेंट के बिहाफ पर जो हम चेक करते हैं, ये क्या है कंक्लूजन है। दिया गया है सम चेयर आर फर्नीचर, कुछ चेयर हैं वो क्या है फर्नीचर हैं। तो देखो कंपेरिजन जो किया जा रहा है वो किनका किया जा रहा है, चेयर का और फर्नीचर का, ठीक है। और हमने आपको लास्ट लेक्चर में ये बताया था कि किन्हीं भी ऐसे दो एलिमेंट्स के बारे में बात हो जिनके बीच में कोई रिलेशन ना हो, यानी कि उनके दोनों सर्कल का आपस में कोई लिंक ना हो। समझ रहे हैं आप हमारी बात को बच्चों? जब भी किन्हीं ऐसे दो एलिमेंट्स की बात हो जिनके सर्कल के बीच में कोई रिलेशन ना हो, रिलेशन का मेरा मतलब है डायरेक्ट कॉन्टेक्ट ना हो, ऐसा जो कंक्लूजन है हमेशा कहाँ जाएगा, आपका डाउट में जाएगा। क्या चीज़ क्लियर है? एग्जाम्पल समझते हैं। देखिए यहाँ पे एक सर्कल बना दिया हमने ए, एक यहाँ बना दिया बी, यहाँ बना दिया सी, यहाँ बना दिया डी। बात करते हैं बी से डी। अब बी से डी में चाहे कुछ भी आ जाए, all B R D, some B R D, no B R D या some B are not D, किसी भी तरह का बच्चों यदि यहाँ पर आ जाता है कंक्लूजन हमेशा हमेशा और सदा के लिए कहाँ चला जाएगा, डाउट में चला जाएगा। सोचने वाली बात बिल्कुल है ही नहीं, ठीक है ना। तो जब भी कभी ऐसे दो सर्कल की बात हो रही है, ऐसे दो एलिमेंट की बात हो रही है जहाँ पर कि जहाँ पर दो सर्कल का कोई लिंक नहीं है, तो बच्चों ऐसे जितने भी केस हैं वो सारे आपके कहाँ चले जाते हैं, डाउट में चले जाते हैं। क्लियर सभी को? कोई डाउट यदि यहाँ तक आपको हो तो आप बता दीजिएगा, ठीक है। चलिए ये यहाँ से हटा देते हैं सब कुछ ताकि और बेहतर तरीके से आपको समझ में आ सके। तो बच्चों क्लियर है यहाँ तक? तो यहाँ पर जो हमारा फर्स्ट जो कंक्लूजन था डाउट में चला गया, क्लियर है। सेकंड पर आ जाइए, no furniture or chair, no furniture or chair, no furniture or chair. तो वापस से बच्चों किसकी बात हो रही है, फर्नीचर की कहाँ से बात हो रही है, चेयर से बात हो रही है। फर्नीचर की बात किससे, चेयर से हो रही है। तो फिर से दो ऐसे एलिमेंट्स की बात हो रही है जिनके बीच में कोई, कोई भी डायरेक्ट रिलेशन नहीं है। सो इन ये क्वेश्चन भी, ये कंक्लूजन भी कहाँ चला जाएगा, डाउट में चला जाएगा, चला गया। और हमने आपको ये बताया था जब भी कभी सिंगल डाउट हो, सिंगल डाउट का मेरा मतलब है कि आपका जो कंक्लूजन यहीं पर खत्म हो जाए, आगे कोई पॉसिबिलिटी जैसा वर्ड ना हो, तो हम कंक्लूजन को रॉन्ग कर देते हैं, गलत कर देते हैं, ठीक है। सो इसके अकॉर्डिंग फिलहाल के केस में जो आपका आंसर बन रहा है वो क्या बन रहा है कि neither one nor two follow. लेकिन अब बात आती है इधर और केस की कि आइदर और केस कब लगता है। तो बच्चों देखिए ध्यान से, आइदर और केस के लिए तीन कंडीशन आपके पास होती हैं। सबसे पहले आइदर और का मतलब क्या है, either or means if first conclusion follow then second will not follow, if second conclusion follow then first will not follow. यानी कि इन दोनों में से कोई एक सही होगा, या तो ये सही होगा या फिर ये ही सही होगा, ठीक है। दोनों कभी भी साथ में सही नहीं हो सकते हैं, ठीक है, यानी पॉसिबिलिटी है। देखो डाउट का मतलब पहले ही हमने आपको बताया था, डाउट का मतलब होता है कहीं ना कहीं संभावना है इसके सही होने की या संभावना है इसके गलत होने की, ठीक है ना। इसके बाद if there is not any direct relation between two variable then all definite conclusion will be doubtful. ये वही मैंने आपको बताया था कि बच्चों जिस प्रकार से दो सर्कल के बीच के यहाँ के बीच में कोई भी डायरेक्ट रिलेशन नहीं होता है, ऐसे में उनके बीच में जो भी डायरेक्ट डेफिनेट कंक्लूजन होते हैं वो सारे आपके कहाँ जाते हैं बच्चों, वो आपके डाउट में चले जाते हैं। ऑल that clear, ठीक है। अब आते हैं हम कंडीशंस पे कि देखिए फिलहाल के केस में यदि हम देखें तो मैं आंसर पिक करने जाऊंगा कि सर ना तो फर्स्ट फॉलो करा ना ही सेकंड फॉलो करा, लेकिन तभी मेरे जहन में ये बात आती है कि एक आइदर और केस भी बनता है। अब वो आइदर और केस कब बनता है, क्या उसकी कंडीशंस है, वो देखते हैं। देखो सबसे पहली जो कंडीशन है, both conclusion should be doubtful. Both conclusion should be doubtful का मतलब क्या है बच्चों कि दोनों जो कंक्लूजन है वो डाउटफुल आपके होने चाहिए। तो देखिए फर्स्ट एंड सेकंड दोनों ही कंक्लूजन मेरे क्या है, डाउट में है, तो कहीं ना कहीं मेरी जो फर्स्ट जो कंडीशन है वो सेटिस्फाई हो रही है। Is that clear? And second one is one should be positive and another should be negative. अभी किसकी बात हो रही है यहाँ पर? यहाँ पे बात हो रही है आपके कंक्लूजन की, कि आपका जो एक कंक्लूजन है वो इन नेचर पॉजिटिव होना चाहिए और दूसरा जो आपका कंक्लूजन है वो इन नेचर नेगेटिव होना चाहिए। क्लियर है बच्चों? ठीक है, तो यहाँ पर आप देखोगे कि फर्स्ट जो आपका है सम चेयर आर फर्नीचर, ये पॉजिटिव नेचर का है, वहीं पर नो फर्नीचर आर चेयर ये कहीं ना कहीं आपका नेगेटिव नेचर का है। क्लियर है? ठीक है, अब जो तीसरी जो आपकी कंडीशन है वो है कि subject and predicate should be same. अब सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट्स यहाँ पर मेरा मतलब क्या है कि चेयर फर्नीचर, फर्नीचर चेयर, ये जो आपके एलिमेंट्स हैं ये आपके एलिमेंट्स क्या होने चाहिए बच्चों, सेम होने चाहिए दोनों ही कंक्लूजन में। समझ में आ गया आपको? तो पहली कंडीशन हमारी क्या बनी है, दोनों डाउट में होने चाहिए। दूसरी condition, one conclusion should be positive while another should be negative conclusion. And third one is कि एलिमेंट्स जो आपके हैं वो बच्चों वो आपके क्या होने चाहिए, बिल्कुल सेम होने चाहिए। ठीक है, समझ में आ गया ना? अब यहाँ पर कुछ बच्चों को प्रॉब्लम ये आ जाएगी सर एलिमेंट्स यहाँ पर सेम नहीं है, क्योंकि देखो चेयर के नीचे फर्नीचर आ रखा है और फर्नीचर के नीचे चेयर आ रखा है, तो भैया कोई दिक्कत नहीं है इसमें। ठीक है, चाहे चेयर के नीचे फर्नीचर आए या फर्नीचर के नीचे चेयर आए, डजेंट मैटर, कोई मैटर नहीं करता है। समझ में आ गया? अल्टीमेटली हमें देखना यह है कि एलिमेंट्स दोनों में सेम है या नहीं है। क्लियर है? अगर यदि आपकी ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रही हैं तो यहाँ पर आप जो आंसर पिक करोगे वो करोगे आइदर वन और टू फॉलो। ठीक है, आइदर वन और टू फॉलो। ठीक है, चलिए इसी में अब हम लेते हैं आपका जो सेकंड वाला जो एक और क्वेश्चन मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है कि some furniture are chair, some furniture are chair. देखो फर्नीचर का चेयर से वापस से वही दिया गया है, तो बच्चों ये भी कहाँ गया, डाउट में चला गया। ठीक है, and no chair are furniture, कोई भी चेयर फर्नीचर नहीं है बच्चों। वापस से बात किसकी हो रही है यहाँ पर, चेयर से लेके फर्नीचर की बात हो रही है ना, तो ये भी कहाँ चला जाएगा आपका, डाउट में चला गया। समझ में आ रहा है, ये भी कहाँ चला गया, डाउट में चला गया। अब डाउट में चला गया तो हम इन्हें गलत कर देते हैं। ठीक है, सुनिए एक बार, और यहाँ पर जो हम आंसर्स पिक करते हैं वो होता है नीदर नॉर, लेकिन उससे पहले का जो स्टेप है जहाँ पर आपको ये चेक करना होता है कि क्या यहाँ पर आइदर और की कंडीशन बन सकती है या नहीं बन सकती है। क्लियर है ना? तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, अब हम चेक करने जाएंगे आइदर और कंडीशन जो कि हमारे जहन में होनी चाहिए हमेशा।
कौन सी कंडीशन है? फर्स्ट वन इज कि both conclusion should be doubtful, दोनों डाउटफुल होने चाहिए, तो बिल्कुल यहाँ पर कहीं ना कहीं हमारे दोनों जो कंक्लूजन है वो डाउट में है। दूसरा जो आपका है कि element, uh, one should be positive and another conclusion should be negative, यानी कि एक पॉजिटिव होना चाहिए एक नेगेटिव। पॉजिटिव नेगेटिव से मेरा मतलब है कि यहाँ पर सम फर्नीचर आर चेयर, तो इसका जो सेंटेंस का जो, अ, नेचर है वो कैसा है, पॉजिटिव है, जबकि सेकंड वाला है नो यहाँ पर आ गया तो ये नेगेटिव है, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव है। तीसरा जो है वो क्या था कि एलिमेंट सेम होने चाहिए, तो यहाँ पर फर्नीचर है, यहाँ चेयर है, यहाँ चेयर है, फर्नीचर, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है बच्चों, यहाँ भी आप क्या लगा दोगे, आइदर और लगा दोगे। क्या यहाँ तक चीजें आपको क्लियर हैं? यहाँ तक क्लियर हैं बच्चों? बस ये बात आप याद रखिए, जब भी किन्हीं दो ऐसे एलिमेंट्स की बात हो जिनके सर्कल के बीच में कोई रिलेशन ना हो, अब रिलेशन ऐसे नहीं देखना कि सर देखो यहाँ से रिलेशन आया यहाँ तक पहुँचा और यहाँ से लेके यहाँ तक पहुँच गया, ऐसा कोई ये बिजली का कोई वायर नहीं है कि ये ऐसे कनेक्शन जा रहा है, ठीक है। अच्छा ऐसा क्यों है, देखिए एक बार ये भी आप बात समझ लीजिए। मान लीजिए यहाँ पे इसने लिखा है सम चेयर आर टेबल, तो सम चेयर आर टेबल ये हो गया, फिर लिखा है सम टेबल आर फर्नीचर, तो क्या बच्चों हम इसको ऐसे नहीं बना सकते क्या? आप कहोगे सर नहीं बना सकते ना, क्योंकि इसने सम टेबल आर फर्नीचर का, देखिए मैंने आपको क्या बताया था, एक होता है स्टैंडर्ड डायग्राम, एक होता है पॉसिबल डायग्राम। पॉसिबल डायग्राम का मतलब ये होता है कि आपको जो स्टेटमेंट है उससे अलग नहीं जाना है। आपने ये डायग्राम बनाया, अब आप पढ़ के देखिए statement, some chair are table, तो बिल्कुल सम चेयर आर टेबल है, है ना। सेकंड वाला पढ़ के देखो, some table are furniture, some table are furniture है या नहीं है, है। तो यानी कि आपका जो स्टेटमेंट है उससे आपका डायग्राम कॉन्ट्रडिक्ट नहीं करना चाहिए। डायग्राम आप चाहे जो बनाए, चलिए देखो और क्या बना सकते हैं, सम चेयर आर टेबल, ठीक है, and some table are furniture, table का कुछ पार्ट फर्नीचर में है, तो बच्चों मैं इसको ऐसे बना सकता हूँ, लो पढ़ के देखिए, ठीक है। तो इसीलिए हमने कहा था कि जब भी, भी कभी भी इस तरह से आपके पास किन्हीं दो वेरिएबल के बीच की बात हो जिनका कोई डायरेक्ट कनेक्शन ना हो, तो वहां पे ऐसी पॉसिबिलिटी भी बन सकती है ना। इसीलिए मैंने आपको इन शॉर्ट समझाया है कि जब भी कभी ऐसे दो एलिमेंट्स की बात हो बच्चों जिनके बीच में कोई रिलेशन ना हो, तो उनका जो केस है वो कहाँ चला जाता है, डाउट में चला जाता है, ठीक है। और डाउट वाला केस कब सही होता है, जब डाउट के साथ क्या होती है, पॉसिबिलिटी होती है, ठीक है। अगर डाउट के साथ पॉसिबिलिटी तो सही होगा, अदरवाइज वो कैंसिल हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे यहाँ पर।
एक्सेप्शन ऑफ इधर और, अब एक्सेप्शन यहाँ पर क्या है देखिए, here are exception of either or conditions, despite all the three conditions these con-, uh, conclusion will not take either or as answers. कभी-कभी क्या होता है कि आप देखोगे कि सारी कंडीशन सेटिस्फाई हो रही हैं, सारी कंडीशन सेटिस्फाई हो रही हैं। जैसे मैं वही यहाँ पर क्वेश्चन लेता हूँ, क्या था, चेयर, टेबल और फर्नीचर, और यहाँ पे मैं एक कंक्लूजन लिख देता हूँ। यहाँ पर मैंने लिखा like all furniture are chair, और यहाँ पे मैंने लिख दिया नो फर्नीचर आर चेयर, ठीक है, ये यहाँ पर मैंने लिख दिया। अब देखो क्या है, ऑल फर्नीचर आर चेयर, तो बच्चों यहाँ पर आप देखोगे फर्नीचर चेयर कोई रिलेशन नहीं है ना, कहाँ गया, डाउट में चला गया, ये क्लियर है। दूसरा है no furniture are chair, no furniture are chair, तो अभी भी क्या है, अब आप कहोगे सर देखो कोई फर्नीचर चेयर नहीं तो है, लेकिन बच्चों मैंने कहा है कि जब भी कभी दो एलिमेंट्स के बीच में रिलेशन ना हो केस डाउट में जाएगा, तो डाउट में चला गया। इधर चेक करने गए यहाँ पर तो हमने देखा कि सर दोनों डाउट में हैं, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, तो दूसरी कंडीशन भी हो गई। तीसरी कंडीशन एलिमेंट्स भी हमारे यहाँ पर सेम है, तो बिल्कुल सर तीनों कंडीशन यहाँ पे लग गई। तो यहाँ पे सर जो आपने पढ़ाया है उसके अकॉर्डिंग लगना चाहिए इधर और, लेकिन बच्चों यहाँ पर भी इधर और नहीं लगेगा। अब क्यों नहीं लगेगा समझिए, क्योंकि एक एक्सेप्शन है। यदि बच्चों ऑल के साथ कभी नो आ जाता है, ऑल के साथ नो कहाँ पे आएगा, यहाँ पर देखो, ठीक है। तो जब कभी भी ऑल के साथ नो आ जाता है, यानी कि 100% पॉजिटिव के साथ 100% नेगेटिव का केस बन जाता है, 100% पॉजिटिव के साथ 100% नेगेटिव, यानी कि ऑल के साथ नो आ जाता है, ऑल के साथ नो आ जाता है, तो ऐसे केस में आपका क्या नहीं बनता है, आइदर और नहीं बनता है, ठीक है। सो यहाँ पर सारी कंडीशन सेटिस्फाई होने के बावजूद भी क्या लगेगा, neither one nor to follow, ना तो फर्स्ट और ना ही सेकंड फॉलो कर रहा है। क्लियर है सभी को? देखिए वापस समझने जाएं तो आइदर और की तीन कंडीशंस होती हैं, दोनों डाउट में, पॉजिटिव नेगेटिव और एलिमेंट सेम होने चाहिए, ठीक है ना। लेकिन यदि कभी भी ऐसे दो कंक्लूजन जिनके बीच में सारी कंडीशंस तो बन रही हैं लेकिन उनमें ऑल और नो दिया है, यानी 100% पॉजिटिव 100% नेगेटिव दिया है, ऑल मतलब सब, नो मतलब कोई भी नहीं, तो जब भी कभी ये हो तो ऐसे में इधर और नहीं लगेगा। चलिए बढ़ते हैं आगे।
यहाँ पर एक और एक्सेप्शन है भैया, देखो एक्सेप्शन क्या है। मान लीजिए मैंने यहाँ पर एक्चुअली यहाँ पर कंक्लूजन लिखे हुए हैं, स्टेटमेंट लिखना हम भूल गए हैं। तो स्टेटमेंट यदि यहाँ पर हम लिखने जाएं तो क्या बन सकता है, देखिए मैंने यहाँ पर लिखा कि सम कैट आर चैट, एक लिख दिया कि सम चैट आर मैट। ये है भैया आपका स्टेटमेंट। अब स्टेटमेंट के ब्याह पर आप क्या बनाओगे, डायग्राम बनाओगे तो बनाओ, क्या हो गया, सम कैट आर चैट, ठीक है, and some chat are met, ये सम चैट आर क्या बन गया, मैट बन गया। क्लियर है? चलिए चलते हैं कंक्लूजन की तरफ। ऑल कैट आर मैट, बच्चों वही देखो कैट से मैट की बात हो रही है, कहाँ चला गया केस, डाउट में चला गया। Some cat are not met, वापस से कैट मैट की बात हो रही है, वापस से भैया कहाँ चला गया, डाउट में चला गया। हमारे जहन में ये बात आई कि जब दोनों डाउट में चले गए हैं तो एक बार चेक कर लेते हैं इधर और। पहली कंडीशन दोनों डाउट में, हाँ जी बिल्कुल है। सेकंड कंडीशन है कि पहला पॉजिटिव दूसरा नेगेटिव होना चाहिए। अब देखो ये जरूर नहीं है पहला पॉजिटिव, मतलब एक पॉजिटिव दूसरा नेगेटिव होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर तो है ऑल, यहाँ पर है सम नॉट, तो ये कैसा हो गया, नेगेटिव हो गया। तो एक पॉजिटिव दूसरा नेगेटिव भी हो गया। तीसरी कंडीशन थी कि जो एलिमेंट्स है वो सेम होने चाहिए, तो बच्चों एलिमेंट्स भी कहीं ना कहीं आपके सेम है, कैट मैट और कैट और मैट, तीनों कंडीशन बन गई ना। तो यहाँ पर आराम से आप क्या लगा दोगे बच्चों, आइदर और लगा दो। समझ में आ गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है ना। बढ़ते हैं आगे इस कंक्लूजन की तरफ। वापस से वही है, देखो ऑल कैट आर मैट, वापस से कैट मैट का कंपैरिजन किया जा रहा है, क्या हो जाएगा, डाउट है। फिर से some cat are not met, कुछ कैट मैट नहीं है, वापस से क्या आ जाएगा, डाउट में चला जाएगा ना, ठीक है, डाउट में चला गया। अब यहाँ पर यदि हम चेक करने जाएं तो आइदर कंडीशन बनेगी क्या, आप हमें बताइए। तो आप कहोगे सर बिल्कुल बन जाएगी, क्योंकि दोनों डाउट में हैं, एक पॉजिटिव है ऊपर वाला, नीचे वाला नेगेटिव है, और एलिमेंट्स भी cat mat mat cat same है, ठीक है। तो आप कहेंगे सर तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रही हैं, तो यहाँ पर क्या लगा दीजिए, आइदर और लगा दीजिए। लेकिन बच्चों यहाँ पर आइदर और नहीं लगेगा। अब क्यों नहीं लगेगा समझिए, ध्यान से समझिएगा इस बात को बच्चों। जब भी केस हो ऑल और सम नॉट का, ऑल सम नॉट का मतलब मेरा क्या है, यहाँ पे ऑल आ जाए और नीचे क्या आ जाए, सम नॉट. ये ऑल, ये सम नॉट. जब भी कभी आ जाता है ऑल के साथ सम नॉट, बच्चों जब भी कभी क्या आ जाता है ऑल के साथ सम नॉट. अब ये सम नॉट ऊपर भी आ सकता है, नीचे आ सकता है, इट्स डजेंट मैटर, ठीक है। जब भी कभी ऑल के साथ सम नॉट आ जाता है तो बच्चों ध्यान देने वाली बात यहाँ पर यह है कि in all and some not के subject and predicate should be on same place and same position in both conclusion. यानी कि जो आपके कैट मैट हैं वो सेम पोजीशन पर होने चाहिए, यानी कि कैट के नीचे कैट और मैट के नीचे मैट, तो इधर और लग जाएगा, अदरवाइज आपका इधर केस नहीं बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर आपका कैट के नीचे क्या आ गया, मैट आ गया, और मैट के नीचे क्या आ गया, कैट आ गया। तो यहाँ पर आपका सारी कंडीशन सेटिस्फाई होने के बावजूद भी आइदर और नहीं बनेगा। सो आंसर क्या होगा यहाँ पर, नाइदर नॉर। समझिए बात को, मैंने क्या कहा आपसे, ये कंडीशन। अब आप ये ना कहना कि सर देखिए स्टार्टिंग में आपने जो बताया था यहाँ पर भी तो चेयर फर्नीचर था, फर्नीचर चेयर था, ये यहाँ पर ना कहना, क्योंकि यहाँ पर क्या है, सम है और नो है। यहाँ पर क्या है, सम है और नो है। लेकिन मैं आपको कब की बात बता रहा हूं, जब भी कभी क्या हो, ऑल के साथ सम नॉट हो, क्या हो, ऑल के साथ सम नॉट हो, ऑल के साथ क्या हो, सम नॉट हो, तो ऑल के साथ सम नॉट में आपके जो सब्जेक्ट प्रेडिकेट हैं वो आपके कहाँ होने चाहिए बच्चों, सेम प्लेस और सेम पोजीशन में होने चाहिए। अगर है, देखो इस वाले में है तो यहाँ पे हमने आइदर और लगा दिया, यहाँ पे नहीं है हमने क्या लगा दिया, नाइदर नॉर लगा दिया। समझ में आ गया, क्लियर है। तो ये था आपका इधर और केस। अब प्रैक्टिस के लिए आपके पास है ये छह क्वेश्चन हैं जिनको जो आपको लगाने हैं, ठीक है। तो स्नैप इसका आप ले लीजिए कि यहाँ पर क्या आंसर्स इनके बन जाएंगे। बहुत ही आसान से हैं, ये मैं आपके लिए छोड़ दे रहा हूँ, ठीक है। अगर इसमें कहीं भी आपको डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं कि सर इस क्वेश्चन में प्रॉब्लम आई थी, सो वो हम डिस्कस करेंगे बच्चों, ठीक है। तो ये मान के चलिए कि एग्जाम में यदि आपके पांच क्वेश्चंस आते हैं तो कम से कम एक या दो आपका इधर और केस बनाता ही बनाता है, कोई दो राय नहीं है इसमें। और ज़्यादातर बच्चों को जो प्रॉब्लम आती है वो आइदर और केस में आती है। बस आप इतना याद रखिए, जब भी कभी दो वेरिएबल के बीच की बात हो और उनका कोई कनेक्शन ना हो, डाउट में भेज दीजिए। इसके बाद में यदि आपको एलिमेंट्स सेम लग रहे हैं तो आप एक बार कंपेयर, एक बार कंडीशंस को मैच करके देख लीजिए, क्या आपकी तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रही हैं। इज दैट क्लियर? ठीक है, आई होप इधर और में अब कोई डाउट आपको नहीं रहा हो। क्लियर है? सो बढ़े आगे। अब यहां पर हम क्या करेंगे, कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिस। इसके बाद हम और भी जो टाइप्स हैं वो हम क्वेश्चंस के देखते हैं। ओनली है, ओनली फ्यू है, ये सारे हम देखेंगे आगे। फिलहाल चार पांच क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं, ठीक है।
यहाँ पर ऑल कैट इस तरह से ये आपको चीज़ डिस्कस हो गई। चलिए बच्चों तो जल्दी से तैयार हो जाइए प्रैक्टिस के लिए। और यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है, एक स्टेटमेंट है कि सम फैन आर वॉल। क्या डायग्राम बन जाएगा बताइए। पहले क्या है फैंस, तो यहाँ पर क्या आ गया, फैन आ गया, आर वॉल, कुछ फैन क्या है, वॉल्स हैं, and all walls are radio. अब सारी जो वॉल है वो क्या हो गई बच्चों, रेडियो हो गई है, बन गया। अब आ जाइए यहाँ पर कंक्लूजन पर। देखिए डायग्राम बनाने यदि आप सीख गए ना तो आपकी बहुत सारा जो दर्द है जीवन का वो खत्म हो जाएगा श्लोक के लिए, ठीक है। अब कंक्लूजन पे आइए, some fans are not radio. कुछ देखो एक बहुत ही सिंपल सा मैं आपको एक और डायरेक्ट अप्रोच बता देता हूँ कि बच्चों जब भी कभी आपके स्टेटमेंट पॉजिटिव हो और कंक्लूजन नेगेटिव आए, गलत कर दो सीधा। समझ रहे हैं बात को? जब भी कभी आपके स्टेटमेंट आए पॉजिटिव और आपका कंक्लूजन हो नेगेटिव, सीधा रॉन्ग कर दीजिए, ठीक है। चलिए देखिए, खैर चेक करते हैं। सम फैन आर वॉल, ये तो हमने डायग्राम बना दिया। Some fans are not radio, कुछ फैन ऐसे हैं जो रेडियो नहीं है। देखिए ये तो डेफिनेट पता है कि कुछ फैन रेडियो हैं, लेकिन व्हाट अबाउट दिस, लेकिन इस पार्ट के बारे में क्या जो रेडियो नहीं है? तो मैंने आपको सम के केस में बताया था बच्चों, यदि आपको याद हो ए और बी इस तरह से हैं, तो ये पार्ट तो हमें क्लियर है कि सर ये तो ए और बी, ए का पार्ट बी में जा रहा है, लेकिन इसके बारे में मैंने आपको बताया था हो सकता है ये भी पार्ट बी का हो, हो सकता है ना हो। तो ये जो केस है इसने कहा है कि some fans are not radio, fan का जो कुछ पार्ट है वो रेडियो नहीं है। तो दिखने में तो लग रहा है कि फैन का कुछ पार्ट रेडियो नहीं है, लेकिन ऐसा स्टेटमेंट में कहीं मेंशन नहीं है। ये सारा जो पार्ट है वो रेडियो हो भी सकता है। अच्छा कैसे हो सकता है, देखिए अगर मैं ये डायग्राम ऐसे बना दूं कुछ, देखिए ऑल वॉल आर रेडियो, ठीक है, and some wall are radio, ये लीजिए भैया सम वॉल आर रेडियो, समझ रहे हैं? ये बना दिया हमने, ये बना सकते हैं ना, लेकिन बनाना नहीं है आपको ये, सॉरी ये था सम फैन, ये डायग्राम मैंने गलत बना दिया ना, okay, some fan are wall, some fan are wall, some fan are wall and all wall are radio, all wall are radio, तो मैं इसको ऐसे बना सकता हूँ, लो ऑल वॉल आर रेडियो, समझ रहे हैं? तो ये क्या है, पॉसिबल डायग्राम। पॉसिबल डायग्राम वो होता है जो आपके स्टेटमेंट को सेटिस्फाई करे। तो देखो आपका जो स्टेटमेंट, स्टेटमेंट है वो सेटिस्फाई हो रहा है, some fan are wall, some fan are wall है और all wall are radio, all wall are radio है, ठीक है। तो यहाँ पर फिलहाल हम इसे हैं, फर्स्ट वाले से हम देखते हैं जो हमने बनाया था, ठीक है, कि आ, क्या यहाँ पे कुछ हो सकता है।
Some fan are not radio, some fan are not radio, तो बच्चों ये कहाँ चला जाएगा, डाउट में चला जाएगा, क्योंकि ये पार्ट जो है फैन का वो रेडियो में जा भी सकता है और नहीं भी जा सकता। And all radio are not fan, all radio are not fan, कोई भी रेडियो फैन नहीं है, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका बताइए, ये तो गलत हो गया ना, all radio are not fan, सारे रेडियो हैं वो फैन नहीं, ये आपका गलत हो गया, ठीक है। अच्छा क्या आप यहाँ पे आइदर चेक करने जाओगे? नहीं जाएँगे, क्यों? क्योंकि यहाँ पर दोनों ही क्या है, नेगेटिव है, ठीक है, यहाँ पर नहीं जाएँगे। सो आंसर क्या हो गया आपका, नन फॉलो, ठीक है। बढ़े आगे। सो यहाँ पे बात है, कुछ स्टेटमेंट आपको दिए गए हैं, यहाँ पे चार स्टेटमेंट आपको हैं, उसके बिहाफ पर आपको तीन कंक्लूजन आपको देखने हैं। ऑप्शंस मैं यहाँ पर नहीं दे रहा हूँ क्योंकि बहुत से बच्चे जो हैं वो ऑप्शंस देख के डिसाइड कर लेते हैं, ठीक है। तो वो तो आपकी डायरेक्ट अप्रोच है, वो एग्जाम टाइम पे काम आनी है। यहाँ पे आपको बहुत सारी प्रैक्टिस करनी है, बहुत सारे बेसिक्स आपको सीखने हैं, तो फिलहाल उस हिसाब से हम चलते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन है, खाने पीने की चीज़ें हैं, बढ़िया मजा आएगा। देखिए सम मैगी आर टी, तो डायग्राम क्या बन जाएगा भैया, ये है मैगी और ये है चाय। फिर है ऑल टी आर चिप्स, सारी टी क्या है, चिप्स हैं। बहुत ही कमाल का question. And some chips are not cocoa, some chips are not, actually C वाले दो हो गए ना, तो यहाँ पर, तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं मैगी टी एंड ये क्या है, chips, and some tea are not choco. अच्छा एक बात बताइए, सम नॉट का डायग्राम कैसे बनता है? अगर आपको याद हो सम नॉट का डायग्राम हमने कुछ इस तरह से बनाया था, याद है? Some A are not B, याद है? ये सम नॉट का डायग्राम होता है। तो यहाँ पर कहा गया some chips are not choco, तो यहाँ पर some chips, some chips are not choco, ठीक है। और फिर है no choco is ice cream, no choco is ice cream and no choco is ice cream, ठीक है, ये हो गया। चलिए सो बढ़ते हैं, अभी एक बार और चेक कर लीजिए इसे। All Maggi are tea, some Maggi are tea and all tea are chips and some chips are not choco and no choco is cream. Okay that clear. Conclusion पे आ जाइए भैया, no ice cream is chips, कोई भी आइसक्रीम है वो चिप्स नहीं है। अच्छा बताइए फिर से ऐसे दो एलिमेंट्स की, देखो एक बात और समझिए आप, बहुत ही सिंपल सी बात है, जब तक आपको कहीं जाने के लिए रेस्ट्रिक्ट ना किया जाए, जब तक आप कहीं जाने के लिए मना ना किया जाए तब तक आप कहीं भी जा सकते हो, ठीक है। जैसे मान लीजिए आप किसी भी इंस्टीट्यूट में गए, ठीक है, आप चले गए, आपको कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है तो आप कहीं भी जा सकते हो। लेकिन आपको यहाँ वहाँ पर ये लिखा हुआ मिल गया कि आप रूम नंबर थर्टीन में नहीं जा सकते, आप रूम नंबर फोर में नहीं जा सकते, तो वो क्या है, एक रेस्ट्रिक्शन है, वहाँ पर आप नहीं जा सकते, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए आइस जो है, आइसक्रीम जो है वो रेस्ट्रिक्टेड कहाँ के लिए है, वो रेस्ट्रिक्टेड है चौको के लिए कि वो कहाँ नहीं जा सकता, बस चौको में नहीं जा सकता, इसके अलावा वो कहीं भी जा सकता। देखो बहुत ही बेसिक सा है और बच्चों को प्रॉब्लम डेफिनेटली आती है इसमें। तो आप ये बात समझिए, जब तक किसी भी एलिमेंट्स को पर्टिकुलरली रेस्ट्रिक्टेड नहीं किया जाता है तब तक वो कहीं भी जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, आइसक्रीम जो है वो चौकों में नहीं जा सकता, इसके अलावा वो चिप्स, टी एंड जो आपका मैगी है वहां पर जा सकता है, ठीक है ना। तो आप यहाँ पे बात हो रही है नो आइसक्रीम है चिप्स, बच्चों वापस से बात हो रही है आइसक्रीम की और चिप, चिप्स की यहाँ पर, तो इन दोनों का डायरेक्टली कोई रिलेशन यहाँ पर कहीं कहीं नहीं है, ठीक है। और रिलेशन जब ना होता है कोई तो सारे केस कहाँ जाते हैं, डाउट में, तो ये कहाँ चला गया, डाउट में चला गया, ठीक है, क्योंकि आइसक्रीम है वो चिप्स में आराम से जा सकता है, ठीक है ना, डाउट में चला गया। All choco can be chips, all choco can be chips. अच्छा, क्या सारे चोको चिप्स में जा सकते हैं? देखिए अब ध्यान समझिए बच्चों, जो रेस्ट्रिक्शन आपको था वो था चिप्स से चोको के लिए, लेकिन इधर से कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है आपके लिए, तो सारे जो चोको हैं वो चिप्स में बिल्कुल आराम से जा सकते हैं, ऐसा कोई रेस्ट्रिक्शन यहाँ पर नहीं है। तो यहाँ पर कहाँ चला गया, डाउट में चला गया, all choco can be chips. अच्छा देखो डाउट में चला गया, लेकिन हमने कहा था कि डाउट यदि है और साथ में उसमें पॉसिबिलिटी आ रही है, बताया था हमने आपको बच्चों, जब आगे डाउट आ जाए और पीछे उसमें क्या आ जाए, पॉसिबिलिटी आ जाए। अब पॉसिबिलिटी का मतलब यहाँ पर पॉसिबिलिटी का मीनिंग नहीं है, पॉसिबिलिटी का मतलब यहाँ पे कैन बी, मे बी, इस तरह का कुछ भी यहाँ पर हो सकता है। सो कन्वर्ट हो जाएगा ये राइट में, ठीक है। अब देखो पॉसिबिलिटी वाला क्वेश्चन आ गया यहाँ पर, तो कहीं ना कहीं बच्चों को प्रॉब्लम रहती है पॉसिबिलिटी वाले में, तो भैया जो प्रॉब्लम है ना उसे हटा दो, बिल्कुल हटा दिया। क्या रह गया आपके पास, ऑल मैगी आर चिप्स। अब आप इसे ही देखिए बस, ऑल मैगी आर चिप्स, क्या बच्चों सारी मैगी चिप्स में जा सकती हैं? आप कहोगे सर कुछ तो पहले से हैं, कुछ तो पहले से हैं, बाकी जो रिमेनिंग है वो जा भी सकती है, नहीं भी जा सकती। केस कहाँ चला गया बच्चों? डाउट में चला गया ना। अगर आगे डाउट है और पीछे पॉसिबिलिटी है तो क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा, कहीं सोचने की जरूरत आपको नहीं है। तो जब भी कभी आपके पास पॉसिबिलिटी वाला क्वेश्चन आता है तो उसे आप ब्रेक कर दीजिए दो पार्ट में, एक आगे वाला पार्ट और एक पॉसिबिलिटी वाला पार्ट। यदि आपका आगे वाला पार्ट डाउट में है और पीछे पॉसिबिलिटी है तो आप उसे सही कर दीजिए, यानी डाउट को राइट में कन्वर्ट कर दीजिए। लेकिन आपके पास आगे डाउट आ गया और पीछे पॉसिबिलिटी वाला ऐसा कोई वर्ड यदि कंक्लूजन में नहीं है तो आप उसे रॉन्ग में कन्वर्ट कर दीजिए। Is that clear? ठीक है, तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा सेकंड एंड थर्ड फॉलो। ठीक है, सो बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, सम हनी अ मिंट, तो यहाँ पर ये बनाया आपने हनी एंड अ मिंट, ये है मिंट, ठीक है, and all mint are pepper, all mint are pepper and no mint is salt, no mint is salt, no mint is salt and some salt are chilli. ठीक है, सम सॉल्ट आर चिली, इस तरह से डायग्राम बन गया। चलिए कंक्लूजन पे चलते हैं बच्चों। All chilli are salt is a possibility, all chilli are salt is a possibility. देखिए बात हो रही है सॉल्ट से चिली की, तो यहाँ पर मैंने क्या कहा आपसे, भैया पॉसिबिलिटी में यदि दिक्कत आ रही है तो इसे हटाओ सबसे पहले, जो दिक्कत है ना उसे हटा दो। ठीक है, क्या बचा? ऑल चिली आर सॉल्ट। अच्छा, क्या सारी चिली है वो सॉल्ट में हो सकती है क्या? तो आपने कहा सर देखो इतना जो चिली है वो सॉल्ट में है, अब बाकी का है वो हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, यानी कि हमें नहीं पता, और हमें नहीं पता तो भैया ऐसे भेजिए डाउट में, और ये डाउट में चला गया, पीछे क्या है पॉसिबिलिटी है, तो किसमें कन्वर्ट कर दोगे? सही में कन्वर्ट कर दोगे। ठीक है, समझ में आ गया। सेकंड पे आ जाइए, सम मिंट आर पेपर, कुछ मिंट है वो पेपर है, तो बच्चों ये तो क्लियर है, जब ऑल मिंट आर पेपर है तो सम तो अपने आप सही हो जाएगा, क्योंकि मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में बताया था कि जब भी कभी ऑल की इंफॉर्मेशन आपके पास है, सम के बारे में आपसे पूछा गया है, आपका आंसर होगा हमेशा राइट। थर्ड पे आ जाइए बच्चों, all honey a mint is a possibility. सबसे पहले करना क्या है, इस पॉसिबिलिटी को यहाँ से हटा दीजिए, शायद आपको अच्छे से समझ में आ जाए, आपका आंसर सही हो जाए। ऑल हनी आर मिंट, यहाँ पर ये हनी है, ये मिंट है, क्या सारा हनी मिंट है? आप कहोगे नहीं सर कुछ है। अच्छा बाकी का क्या हाल है? तो सर बाकी का जो है वो मिंट में जा भी सकता है और नहीं भी जा सकता, तो कह सकते हैं ना बच्चों की डाउट में है।
और आगे डाउट है, पीछे पॉसिबिलिटी है, आंसर क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा। क्लियर है? सो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा all first second and third conclusion follow. Clear है बच्चों? बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए प्रैक्टिस हम कर रहे हैं, क्वेश्चंस की हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, बहुत सारी प्रैक्टिस हम यहाँ पे करने वाले हैं। ये क्वेश्चन मैंने आपको ऑप्शंस के साथ दिया है, ठीक है। स्टेटमेंट क्या है? All copy are book, all copy are book and some book are pen, some book are pen, no pen is pencil and no pencil is sketch, and no pencil is sketch. ये बन गया। चलिए बच्चों बढ़ते हैं आगे कंक्लूजन की तरफ। Some copy are pen, some copy are pen. तो आप यहाँ देखोगे बच्चों की कॉपी का जो सर्कल है वो यहाँ से शुरू होके और यहाँ पे ख़त्म हो गया, जबकि पेन है उसका जो, जो सरकमफ्रेंस है वो यहाँ से शुरू हुआ है और यहाँ तक है, ठीक है। तो यानी दोनों के बीच डायरेक्ट कोई रिलेशन नहीं है। तो बच्चों कहाँ चला गया केस आपका, डाउट में चला गया। Some pen is, some pen is pencil, ये इन नहीं है यार, ये इज है। सम पेंसिल इज भी नहीं होगा ना, ये तो सम है तो फिर आर होगा। Some pencil are, some pen are pencil, कुछ पेन पेंसिल हैं। तो आप देखोगे कि पेन और पेंसिल का तो रिश्ता ही नहीं है यहाँ पर, ठीक है। बिल्कुल यहाँ पर ये कहा गया था नो पेन इज पेंसिल, ये देखिए स्टेटमेंट में कहा गया था। तो पेन और पेंसिल का कोई भी रिलेशन जब नहीं है तो यहाँ पर कह रहा, कहा गया सम पेन और पेंसिल, तो क्या हो जाए, गलत हो जाए, क्योंकि पेन का जो पार्ट है वो पेंसिल में बिल्कुल जा ही नहीं सकता। आगे नो कॉपी आर पेन, कोई भी कॉपी क्या नहीं है, पेन नहीं है, तो बच्चों ये तो बिल्कुल गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखो कॉपी और पेन बिल्कुल दोनों अलग हैं, अलग हैं तो डाउट में केस आपका चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर फर्स्ट जो है डाउट में है, सेकंड है वो रॉन्ग है, थर्ड जो है वो डाउट में है। अब यहाँ पर आप देखोगे कि फर्स्ट और थर्ड में कुछ सिमिलरिटी आपको दिख रही होंगी। देखिए दोनों ही डाउट में हैं, एक यहाँ पर पॉजिटिव है, दूसरा यहाँ पर नेगेटिव है, और दोनों के ही एलिमेंट्स हैं वो सेम हैं, और तीनों कंडीशन जब बन जाती है तो आपका इधर और लग जाता है। लेकिन एक्सेप्शन भी आपको याद रखना है बच्चों की, यदि नो के साथ ऑल नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पर तो नो के साथ सम है, कोई दिक्कत नहीं है। आंसर क्या हो जाएगा, डी, आइदर वन और थर्ड फॉलो। ठीक है, बढ़े आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। सम जैम आर बटर, डायग्राम बनाइए, some jam are butter and no butter is bread and all bread are cream and all bread are cream and some cream are jam.
ठीक है, क्लियर है सभी को? सम जैम, यहाँ पर थोड़ा एक ओके जैम यहाँ पर दो बार हमने बना दिया ना, तो एक बार वापस सही सही बना देते हैं। Some jam are butter and no butter is bread. Okay, फिर से गलत हो गया, देखिए। Some jam are butter and no butter is bread, no butter is bread, and all bread are cream and some cream are jam. अब ये दोनों आपको एक साथ बनाने पड़ेंगे कहीं ना कहीं, देखिए, क्योंकि आपको सारे जो ब्रेड हैं वो क्रीम में करने हैं। All bread are cream and some cream are jam, तो ये डायग्राम बन जाए कुछ इस तरह से कि जैम, ये बन गया बटर, ये बन गया आपका ब्रेड, और ये बन जाएगा आपका कुछ इस तरीके से जैम, सॉरी क्रीम। देखिए some jam are butter, shit, क्या बन गया बच्चों, देखो एक बार फिर से, यहाँ पर जैम आ गया और जैम क्या है, बटर है, और no butter is bread, no butter is bread, and all bread is cream and some cream are jam, all bread are cream. तो ये ऐसे जाएगा, देखिए क्रीम, ठीक है, इस तरह से आपका डायग्राम बन जाएगा कि all bread are cream and some cream are jam. ये, ये यहाँ पर, आ, क्रीम का कुछ पार्ट जैम में चला जाएगा। देखिए आप सबसे पहले क्या करना है, आपको इस पॉसिबिलिटी को हटा दीजिए, यहाँ से हटा दिया। तो आगे है some jam are not bread, कुछ जैम ऐसे हैं जो ब्रेड में नहीं जाएँगे। अच्छा देख के बताइए क्या कोई ऐसा जैम का पार्ट है जो ब्रेड में नहीं जाएगा? क्या ऐसा कोई भी पार्ट है जो नहीं जाएगा बच्चों कहाँ पर, ब्रेड में? जल्दी से बता दीजिए एक बार। डायग्राम क्लियर है सभी को? डायग्राम क्लियर है सभी को? Some cream are jam, some jam are butter, no butter is bread, No butter is bread and all bread are cream, all bread are cream and no, uh, क्या था ये, नो बटर इज ब्रेड, इस तरह से बन जाएगा, लीजिए, ठीक है। Some jam are, uh, some jam are cream and some jam are butter and no butter is bread and all bread are cream. Okay, चलिए, some jam are not bread, some jam are not bread. बताइए, जैम का कुछ पार्ट ऐसा है जो ब्रेड में नहीं जाएगा, क्या ऐसा कोई पार्ट है जो ब्रेड में नहीं जाएगा? देख के बताइए यहाँ पर। तो देखिए, आप हमें ये बताइए कि ब्रेड में जाने के लिए मना किसको किया गया है? तो यहाँ पर मना किया गया है कि no butter is bread, butter का कोई पार्ट कहाँ नहीं जाएगा, ब्रेड में नहीं जाएगा। तो देखो ये जो बटर है पूरा, बटर का जो सर्कल है पूरा, यहाँ से ये जो सर्कल है बटर का, इसको ब्रेड में जाने के लिए मना किया है। ये जो पूरा पार्ट है कहाँ नहीं जाएगा, ब्रेड में नहीं जाएगा। अब चूंकि इस ब्रेड के पार्ट में थोड़ा क्या आ रहा है, जैम भी आ रहा है, क्या आ रहा है, थोड़ा जैम आ रहा है, तो ये जो जैम है वो कहाँ नहीं जाएगा बच्चों, ये ब्रेड में नहीं जा पाएगा, क्योंकि ये कहाँ पे आ गया, बटर के संपर्क में आ गया, बटर के कॉन्टेक्ट में आ गया। बटर को जाने के लिए मना किया था ब्रेड में, सो जैम का कुछ पार्ट यहाँ पर नहीं जाएगा। तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा आपका, some jam are not bread, some, हाँ जी बिल्कुल, some jam are not bread, कुछ जैम है वो ब्रेड में नहीं जाएंगे। तो ये क्या हो गया, बिल्कुल सही आपका हो गया, ठीक है। लेकिन साथ में देखिए ये पीछे पॉसिबिलिटी, तो क्या हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा, क्योंकि पॉसिबिलिटी वाला जो आपका कंक्लूजन बच्चों तभी सही होता है जब कि आपका जो, आ, कंक्लूजन है आगे से या, आ, डाउट में हो, ठीक है। क्योंकि कभी भी जब आप, आप कंफर्म होते हो किसी चीज़ के बारे में तो उसकी संभावनाएं सारी खत्म हो जाती हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। Some cream are not butter is a possibility, तो यहां से हटा दीजिए इसे, ठीक है। Some cream are not butter, कुछ क्रीम ऐसी जो बटर नहीं है। अच्छा, कौन सी ऐसी क्रीम है जो बटर में नहीं जा सकती? आप हमें ये बात बताइए कि सारे क्रीम के सर्कल को उठा करके आप बटर में रख सकते हैं? इस क्रीम को हमने यहाँ से उठाया, इस बटर में रख दिया, क्या आप रख पाओगे? तो आप कहोगे नहीं सर, नहीं प्लेस कर पाएंगे, क्योंकि अगर हम सारे क्रीम को उठा करके बटर में रखेंगे तो साथ में जो ब्रेड है वो भी कहाँ जाएगा, बटर में जाएगा, जबकि ब्रेड को बटर पे जाने से मना किया है, ठीक है। तो यहाँ पर some cream are not butter, cream का कुछ पार्ट क्या नहीं है, बटर नहीं है, तो ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि हाँ जी क्रीम का वो पार्ट जो कि ब्रेड है वो कभी बटर नहीं हो सकता। पीछे क्या आ गया, इज ए पॉसिबिलिटी, पीछे क्या आ गया, इज ए पॉसिबिलिटी, तो बच्चों ये भी गलत हो जाएगा, क्योंकि हमें कंफर्म दिख रहा है कि क्रीम का कुछ पार्ट बटर में नहीं जाएगा, ये कंफर्म है, ऐसी संभावना नहीं है। समझ में आ गया।
All cream are bread is not a possibility. अब ये थोड़ा अलग आ गया, देखो नॉट ए पॉसिबिलिटी अलग होती है, पॉसिबिलिटी अलग होती है। नॉट ए पॉसिबिलिटी क्या होता है, देखिए नॉट ए पॉसिबिलिटी का मतलब होता है संभावना नहीं है, संभावना नहीं है। और संभावना कब नहीं होती है? जब हम किसी चीज के बारे में कंफर्म होते हैं, श्योर होते हैं, ठीक है, तभी तो संभावना नहीं होती है, ठीक है। All cream are bread, all cream are bread, सारी क्रीम ब्रेड हैं, सारी क्रीम ब्रेड हैं, तो क्या सारी क्रीम ब्रेड, ब्रेड में जा सकती है? देखो ये वही वाला केस आ गया बच्चों, ऑल ए आर बी वाला। ऑल ए आर बी तो है, क्या सारे बी बी ए हो सकते हैं क्या? तो ये बिल्कुल हो सकते हैं, ठीक है, ऑल बी आर ए भी हो सकते हैं, ठीक है। वैसे ही ऑल क्रीम आर ब्रेड, तो ऑल क्रीम आर ब्रेड क्या है? बिल्कुल हो सकते हैं जी, डाउट है, ठीक है। अब ये डाउट आ गया आपको यहाँ पर, और आगे क्या दिया हुआ है, is not a possibility, all cream are bread. तो बच्चों ये जो क्रीम का पार्ट है वो ब्रेड में बिल्कुल जा सकता है, कोई भी रेस्ट्रिक्शन ऐसा नहीं है। तो क्या हो गया यहाँ पे, डाउट हो गया। डाउट का मतलब होता है कि हाँ ऐसी संभावना है, ऐसी संभावना है, जबकि पीछे क्या दिया गया है, इज नॉट ए पॉसिबिलिटी, मतलब कहने का इनका यह है कि ऐसी कोई संभावना नहीं है, जबकि आगे क्या आ गया, संभावना है। तो बच्चों अब ये गलत हो जाएगा। तो बेसिक डिफरेंस समझिए पॉसिबिलिटी और नॉट ए पॉसिबिलिटी के बीच में। नॉट ए पॉसिबिलिटी कब राइट होता है, जब बच्चों आगे आपका हंड्रेड परसेंट सही या हंड्रेड परसेंट फॉल्स होता है तो आपका नॉट ए पॉसिबिलिटी सही होता है, ठीक है। लेकिन डाउट के केस में नॉट ए पॉसिबिलिटी आपका गलत हो जाता है। सो आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा बच्चों, क्या हो जाएगा बताइए, first and second, am I right, first and second. ऐसा कोई ऑप्शन यहाँ पे है क्या, देखिए एक बार। Both first and third follow, some jam are not bread is a possibility, some jam are not bread is a possibility. अच्छा ये गलत हो गया ना, ओके ओके, ये हमने सही का निशान यहाँ पे लगा रखा है, लेकिन ये अल्टीमेटली पॉसिबिलिटी देख के गलत हो गया था ना। ओके, तो यहाँ पे आ जाएगा नन फॉलो, कोई यहाँ फॉलो नहीं कर रहा है, ठीक है, नन फॉलो यहाँ पे आ जाएगा, एम आई राइट, ठीक है। एक्चुअली क्या था यहाँ पे, हमने यहाँ पे सही लगा रखा था, लेकिन पॉसिबिलिटी देख के यहाँ पे फिर गलत हो गया था, तो वहाँ पे थोड़ा, अ, कंफ्यूजन हमें हो गया था। ओके, सो बढ़ते हैं आगे। देखिए स्टेटमेंट है बच्चों की ऑल एक्सिस आर वर्टेक्स, सारे एक्सिस जो हैं वो वर्टेक्स हैं। तो यहाँ पर आ गए हैं आपका एक्सिस, वो क्या है, वर्टेक्स हैं, okay, and no vertex is angle and some angle are faces and some faces are line.
ठीक है, चलिए सो सॉल्व करिए इसे जल्दी से। No axis is angle, no axis is angle, कोई भी एक्सिस एंगल नहीं है। तो यहाँ पर आप देखोगे, अब कहने को तो ये हो गया कि सर देखिए दोनों सर्कल के बीच में कोई भी लिंक नहीं है, लेकिन एक्सिस है वो किसका पार्ट है, कहीं ना कहीं वर्टेक्स का पार्ट है। एक्सिस जो आ रहा है वो किसके अंदर आ रहा है, वर्टेक्स के अंदर आ रहा है, ठीक है। जब वर्टेक्स ही नहीं जा पाएगा एंगल के अंदर तो इसके अंदर का कोई भी पार्ट एंगल के अंदर नहीं जा पाएगा। तो नो एक्सिस इज एंगल बिल्कुल क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि ये जो वर्टेक्स है इसकी सीमा रेखा के अंदर का कोई भी पर्सन, कोई भी पार्ट एंगल में नहीं जा सकता, जबकि एक्सिस है वो पहले ही वर्टेक्स का पार्ट है, सो एंगल में वो नहीं जा पाएगा। Some faces are angle is a possibility. सबसे पहले क्या करेंगे, पॉसिबिलिटी को यहाँ से हटा देंगे ताकि चीजें हमारे लिए आसान हो जाए। सम फेसेज आर एंगल, कुछ फेसेज एंगल है, तो बच्चों ये तो आपका बिल्कुल डेफिनेटली दिख ही रहा है भैया, सही है, ठीक है। फिर है third one is and some lines are angle is a possibility, तो ये क्या हो गया आपका, आ, हटा दिया हमने। और आगे चेक करते हैं, some line are faces, okay okay okay, second वाला वापस से आ जाओ यार एक बार। सम फेसेज आर एंगल सही था ना, लेकिन यहाँ पॉसिबिलिटी दिया हुआ है तो अब ये गलत हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि कंफर्म की पॉसिबिलिटी कभी सही नहीं होती है, ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। हाँ, अगर ये यहीं तक होता ना तो सही होता, लेकिन इसमें आगे पॉसिबिलिटी दे दिया ना तो वो गलत हो गया। Some lines are angle, some lines are angle, कुछ लाइन है वो एंगल है, तो लाइन और एंगल के बीच में देखो कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है यहाँ पर। सो डाउट यहाँ पे हो गया बच्चों, डाउट के साथ पॉसिबिलिटी है तो ये आपका सही हो जाएगा, यहाँ पर आपका आंसर बन जाएगा both first and third follow. Clear है सभी को? बढ़े आगे, चलिए भैया पढ़ते रहो न्यूज़पेपर और मैगजीन। मतलब मैं वो न्यूज़पेपर में पढ़ने के लिए आपको नहीं कह रहा हूँ, वो तो आप पढ़ते ही होंगे ऑब्वियसली करंट अफेयर्स के लिए, ठीक है। और जो वीडियोज आपके हैं करंट अफेयर्स के आपके आते रहते हैं वो भी आप देखते रहिए, ठीक है। फिलहाल चलते हैं अपने स्टेटमेंट पर और रीजनिंग पर। No newspaper is magazine, no newspaper is magazine and not a single. अब देखिए आप कहोगे सर नॉट ए सिंगल ये तो हमने नहीं पढ़ा था, नॉट ए सिंगल इसका मतलब क्या, नॉट ए सिंगल का मतलब एक भी नहीं, एक भी नहीं मतलब बच्चों नो ही तो हो गया, ठीक है। Not a single magazine is book, तो not a single magazine is a book.
और लास्ट वन इज़ कि एवरी बुक इज़ स्टोरी, हर एक किताब है वो कहानी है। तो हर एक किताब क्या हो गई, कहानी हो गई, यानी कि हो गई एक स्टोरी। तो चलते हैं अब अपने कंक्लूजन की तरफ, जो कि बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं। Some stories which are book are newspaper as well. वाह, ये क्या आ गया, अल घबराइए मत, बहुत आसानी से देखिए। सम स्टोरीज, टुकड़े कर लीजिए इसके, सम स्टोरीज तो ए, कुछ स्टोरीज विच आर बुक, जो कि किताबें हैं, तो कौन सी वाली स्टोरी किताबें हैं, तो देखो ये वाली some stories which are books, यानी इस पार्ट की बात हो रही है यहाँ पर। आर न्यूज़पेपर एज वेल, ये साथ ही साथ न्यूज़पेपर है, तो ये तो भैया नहीं है, क्योंकि उसने कहा है कुछ स्टोरी जो कि बुक है वो न्यूज़पेपर भी है, तो स्टोरी है ये बुक है वो न्यूज़पेपर तो नहीं है, सो गलत हो जाएगा, ठीक है ना। फिर आता है कि no newspaper, no newspaper is a book, कोई भी न्यूज़पेपर है वो बुक नहीं है। तो बच्चों न्यूज़पेपर को जाने के लिए कहाँ मना किया है, मैगजीन में जाने के लिए मना किया है, न्यूज़पेपर को बुक में जाने के लिए कोई मना नहीं किया गया। क्लियर है? So no newspaper is book क्या हो जाएगा आपका, गलत हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि न्यूज़पेपर तो डाउट है वैसे, और डाउट क्या हो जाएगा क्योंकि पॉसिबिलिटी तो है नहीं, तो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। नो न्यूज़पेपर इज बुक, ठीक है, क्योंकि न्यूज़पेपर बुक में जा सकता है, डाउट है इसलिए गलत हो गया, ठीक है। Some stories are not magazine, कुछ स्टोरी हैं वो मैगजीन नहीं है, तो बच्चों बिल्कुल ये बात तो सही है, क्योंकि देखो बुक्स को जाने के लिए मना किया था मैगजीन में, और जो बुक्स है ना वो कहीं ना कहीं स्टोरी का पार्ट है, ठीक है, क्योंकि स्टोरी का आपको जो आउटर सर्कल जो दिखाई दे रहा है वो स्टोरी का है, उसी के अंदर बुक का जो है वो पार्ट है, ठीक है। तो some stories are not magazine, ये जो स्टोरी है यानी जो बुक वाली है ये बुक है, ये जो स्टोरी है ये कहाँ नहीं जाएंगी, मैगजीन में नहीं जाएंगी, तो ये बात तो आपकी बिल्कुल सही है। सो आंसर हो जाएगा बच्चों ओनली थर्ड फॉलो। क्या हो जाएगा आपका आंसर, ओनली थर्ड फॉलो, ठीक है। क्लियर है सभी को? यहाँ तो कोई डाउट है तो बता दीजिए एक बार, और क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे आगे, जल्दी बताइए एक बार, यहाँ तक क्लियर था? चलिए यहाँ पर जो टाइप मैंने लिख दिया ये है definitely does not follow. Definitely does not follow क्या होता है, देखिए क्वेश्चन से हम लोग समझते हैं कि सम ए आर बी स्टेटमेंट हमने लिख दिया, सम बी आर सी हमने लिख दिया, नो सी इज डी लिख दिया।
कंक्लूजन हमें तीन दिए गए और पूछा है कि which one is definitely does not follow. Definitely does not follow का मतलब कि निश्चित रूप से फॉलो नहीं करता है। चलिए भैया देखते हैं कि अलग क्या है। Some B is not D, ये डी कहाँ है भाई? अच्छा ये डी है, ओके ये डी था actually. Some B is not D, B का कुछ पार्ट डी नहीं है तो बिल्कुल सही है, क्योंकि जो पार्ट बी का सी के अंदर आ रहा है ना, क्योंकि सी को डी में जाने के लिए मना किया है, अब इसके साथ जो भी आ गया ना वो डी में नहीं जा पाएगा, तो बिल्कुल बी का कुछ पार्ट डी में नहीं है, ये बात बिल्कुल क्या है सही है, ठीक है। नो ए इज डी, कोई भी ए डी नहीं है, क्यों ए तो पूरा डी में जा सकता है, जा सकता है ना, क्योंकि ए का डी से कोई रिलेशन नहीं है, डाउट में चला गया। All B can be D, अच्छा कैन बी को हटा दीजिए क्योंकि पॉसिबल, पॉसिबिलिटी ये डिनोट कर रहा है। ऑल बी आर डी, अच्छा भैया सारे बी डी में जा सकते हैं क्या, बताइए। तो आप कहोगे सर अगर सारे बी डी में गए ना तो ये वाला पार्ट भी जाएगा साथ में, और जबकि ये पार्ट तो किसका है, सी का है, और वो जा नहीं सकता, यानी कि सारे बी डी में नहीं जा सकते, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। समझ में आ गया आपको? क्योंकि अगर आप सारे बी, बी को आप डी में ट्रांसफर करोगे, डी में यदि आप पुट करोगे, डी में आप रखोगे, तो उसके साथ में सी का वो पार्ट भी जाएगा जो बी के साथ कनेक्शन में है, ठीक है ना। सो यहाँ पे जो आपका आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। तो यहाँ पर तीन मेरे आंसर आए, एक आया है right and second one is doubt and third one is wrong. अब यहाँ पे आपसे पूछा गया which one is definitely does not follow, निश्चित रूप से कौन सा अनुसरण नहीं करता है। तो बच्चों देखो ये है सही, ये है डाउट में, और ये है आपका गलत, तो आंसर आपका हो जाएगा ओनली थर्ड, ठीक है ना। तो यहाँ पे डेफिनेटली पूछा है ना, डेफिनेटली जब आपसे पूछा जाता है तो इसमें आप काउंट करोगे केवल और केवल रॉन्ग वाले को। समझ में आ गई बात? डज नॉट फॉलो तो दोनों हैं सेकंड एंड थर्ड, लेकिन डेफिनेटली डज नॉट फॉलो कौन सा है, ओनली थर्ड। क्लियर है सभी को? ठीक है, बड़े बच्चों आगे समझ में आ गया डेफिनेटली डज नॉट फॉलो क्या होता है। अब आता है कैन नेवर बी और डेफिनेटली, ठीक है। चलिए इसका हम डायग्राम बनाते हैं, क्या बन जाएगा, some pen are pencil and no pencil is book and all books are copies.
ठीक है, ऑल बुक्स आर कॉपीज। अब देखिए मैंने आपको बच्चों बहुत ही बेसिक से पढ़ाया है और कोई भी यदि आपको ऐसी नई टर्मिनोलॉजी आपको दिखाई दे तो आप उसे हटा दिया कीजिए। आपने इसे हटा दिया क्योंकि ये आपको नया दिखाई दिया। आप देखिए, some pen are pencil and no pencil is book and all books are copies. Okay, आप आए ऑल कॉपीज आर पेन, आप बस इसको कैन को हटा दीजिए, आप बेसिक सा पढ़िए। ऑल कॉपीज आर पेन, क्या सारी कॉपियों को आप पेन में भेज सकते हो? आप कहोगे सर नहीं। और ये क्यों नहीं भेज सकते? क्योंकि सर बुक का पार्ट है। लेकिन बच्चों ये देखिए, बुक को पेंसिल में जाने के लिए मना किया है, बुक को पेंसिल में जाने के लिए मना किया है, बुक आपकी पेन में जा सकती हैं। तो बिल्कुल सारी कॉपी हैं, उनको उठा के आप पेन में रख सकते हैं। मैं आपसे पूछ रहा हूँ बच्चों, बुक को कहाँ जाने के लिए मना किया है? पेंसिल में। बुक पेन में जा सकती है ना, और बुक जा सकती है, सारी कॉपी जा सकती हैं, यानी सारी कॉपी आपकी पेन में जा सकती हैं। अब आप तो कह रहे हैं कि हाँ सर जा सकती हैं, बिल्कुल जा सकती हैं, कि sir it is possible, sir this can be, sir हाँ ये जा सकती हैं, लेकिन बच्चों ये करा कैन नेवर बी, कभी नहीं जा सकती। ये करा है all copies can never be pen, सारी कॉपियां कभी पेन में जा ही नहीं सकती हैं, तो ये तो भैया गलत बोल रहा है। ठीक है, आप कह रहे हो सर जा सकती हैं, इसने कहा नहीं जा सकती, तो रॉन्ग कौन है? ये रॉन्ग है। ठीक है, कंक्लूजन आपका फर्स्ट रॉन्ग हो गया। समझ में आ गया आपको? देखो कैन बी पॉसिबिलिटी वाला केस अलग होता है, ये पॉसिबिलिटी नहीं है। ठीक है, यहाँ पर पॉसिबिलिटी को खत्म किया जा रहा है। ठीक है, अब बच्चों सेकंड वाले में डेफिनेटली हमें देखने को मिला, और डेफिनेटली जो वर्ड है वो एक जिसे कहते हैं कि फालतू दे दिया गया आपको आ, बनाने के लिए कि स्टूडेंट कहीं ना कहीं कंफ्यूज इसको देख के हो जाएगा, लेकिन बच्चों डेफिनेटली वर्ड सुपरफ्लुअस वर्ड है, कोई ज़रूरत इसकी यहाँ पर नहीं है, ना ही कुछ इसका मीन बदलने वाला है। जैसे मैंने आपसे कहा मेरा नाम सौरभ नहीं है, तो आपको पता लग गया कि मेरा नाम सौरभ नहीं है, लेकिन मैं कहूँ कि मेरा नाम सौरभ बिल्कुल नहीं है, अरे भैया मतलब क्या हुआ इसका? बात तो वही है ना कि अल्टीमेटली आपका नाम सौरभ नहीं है। तो यहाँ पर some pen are definitely not copy, तो डेफिनेटली आप हटा दीजिए, क्वेश्चन आपका सॉल्व करिए, कोई दिक्कत नहीं है। Some pen are not copies, कुछ पेन ऐसे हैं जो कॉपी में नहीं जाएंगे। तो बच्चों कौन से ऐसे पेन हैं जो कॉपी में नहीं जाएंगे? ये वाले। अच्छा एक बात बताइए बच्चों, पेंसिल को मना कहाँ किया जाने के लिए? बुक में मना किया है। पेंसिल कॉपी में जा सकती है ना, कहाँ जाने के लिए मना किया है? बुक में जाने के लिए मना किया है, कॉपीज में जा सकती हैं। तो some pen are not copies, कुछ पेन है वो कॉपी नहीं है। तो बच्चों ये तो गलत है क्योंकि सारे पेन कॉपी में जा सकते हैं, आपका ये भी गलत हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका? बोथ आर रॉन्ग, दोनों क्या हैं बच्चों? दोनों ही आपके यहाँ पर गलत हो जाएंगे। क्लियर है ना, समझ में आ गया, बन गया। ठीक है, तो कैन नेवर वाले में थोड़ा है, उसको आप हटा दीजिए वहां से और तब अपने क्वेश्चन को आप कीजिए। ठीक है, क्लियर है।
सो, ये था बच्चों आज का लेक्चर जहाँ पे हमने कुछ एग्जाम्पल्स और इधर और का केस हमने डिस्कस किया था। और आइदर के केस में यदि कोई भी प्रॉब्लम आपको आती है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कर दीजिए। आप आपको करना क्या है, आप लगभग 50 के आसपास क्वेश्चंस आपको लगाने हैं अलग अलग जगह से, किसी भी वेबसाइट से या किसी भी एप्लीकेशन से, कहीं से भी। और जो भी आपको डाउट आ रहे हैं वो आप ज़रूर पूछिए ताकि जो बेसिक्स हैं वो आपके क्लियर हो जाएं। अब अगले लेक्चर से हम क्या करेंगे, हम जो और अच्छे क्वेश्चंस हैं जो कि पिछले साल या इस साल में जो आए हैं, चाहे वो PO का पेपर हो, RRB के पेपर हो या SBI, RBI, जो भी पेपर हो उसमें जो पूछे गए क्वेश्चन है उनको हम डिस्कस करेंगे। आगे हम कोडेड लॉक भी पढ़ेंगे। इन सारी चीज़ों को हम अगले लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। इधर और केस अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा, और भी कोई आपको यदि क्वेश्चन आता है तो बिल्कुल आप कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए, ठीक है। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, विदा लेते हैं आपसे, शुक्रिया, thank you.